दोस्त अगर आप भी भारती टीम की एतिहासिक जीत से खुश है तो हमारे इस वीडियो के लाइक जरू कीजेगा दोस्तो भारती टीम की एतिहासिक जीत को देखकर तो वेस्ट इंडीज के दिगस खिलाडी की खुशी से जूम उठे है और उन्होंने ऐसे दिल्चस्प बयान दी जिसको सुनने के बाद तो आपका विदिल खुश हो जाएगा तो चलिए दोस्तो बताते हैं आपको क्या का वेस्ट इंडीज के दिगस खिलाडियों ने लेकिन उससे पहले आप सुभी को क्या लगता है रोहित शर्मा और आंद्रे रसल में से कौन बहतरी बल्लेवाज है नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके ज़रू बताईगा दोस्तो भारती इंडीज के बीच खेले गए चोथा टेस्ट मकाबले में भारती टीम के एतिहासिक जीत को देखकर वेस्ट इंडीज के दिगस खिलाडियों के भी होश उडगे और ऐसा बयान दे डाला जिसको सुनने के बाद तो आपका भी दिल खुश हो जाएगा बता द प्रदिशन करके इंगलेंड के टीम को अपने पैरो तले रोंद दिया इस वज़े से भारती टीम ने शरंखला में दो एक से बड़त बना लिया है इस वज़े से भारती टीम का दबबा पूरी तरीके से इंगलेंड के उपर हावी हो चुका है अब उन्हें इस बात पर खतरनाक प्रदिशन से विपक्षी टीम के मन में खोफ बैठा देते थे ऐसा ही कुछ अब भारती टीम के खिलाडी लगातर प्रदिशन कर रहे हैं बारती टीम के धिलाडी के प्रदिशन को देख कर उन्हें इस बात पर पूरा विश्वास है कि आखरी मकाबला भी भारती के नाम रहेगा दोस्तो इसके बाद वेस्ट इंडीज के विस्फोटक बलेबाज केरन पॉलाड ने भारती टीम की जमकर प्रिशन सा करते हुए कहा कि भारती टीम के द्वारा जो शांदर प्रदिशन देखने को मिला है उसकी वज़े से तो भारती टीम का दबदबा एक बार खच उड़ा दी जिसके वज़े से अब भारती टीम इस मकाबले में एतिहासिक जीत हासिल कर लेगी और वो ये बात लिख कर दे सकते हैं कि भारती टीम आखरी मकाबला जीत कर शरंकला को 3-1 से जीतेगी लेकिन दोस्तों आप सभी को क्या लगता है कि भारती टीम आखरी मक अबले में शांदार पद्रशनकार के शरंकला को 3-1 से जीत खके गया नहीं नीचे कोमेंट सेक्शन में कोमेंट करके ज़रूर बताईएगा और ऐसी घबरों के ले मारी यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्स्क्राइब कीजिगा